स्टूडेंट्स ऑफ 10th class, आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं Metals और नॉन Metals के। तो ये हमारा केमिस्ट्री का पार्ट है, हमारी साइंस का। तो नाइन्थ क्लास में इससे पहले हमने, आपने शायद पढ़ा होगा कि एलिमेंट्स के बारे में कैसे हम उनको क्लासीफाई करते हैं, या Metals के बारे में भी सुना होगा कि Metals जो हैं वो good conductors of heat, electricity होते हैं। नॉन Metals के बारे में पढ़ा होगा कि वो bad conductor of heat, electricity होते हैं। इसी तरीके से आप कुछ जो डेली लाइफ में आप जो Metals देखते हो या नॉन Metals, Metals देखते हो जो हीट या इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हो, नॉन Metals को देखते हो, तो इसी तरीके से हम आज डिटेल में पढ़ेंगे, हम समझाएँगे आपको कि फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ या Metals क्या होती हैं, उसकी फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं। Metals जो हैं वो उनको ईजीएस्ट जो उनको जो Metals होती हैं वो गुड कंडक्टर्स, जैसे पहले बताया, good conductors of heat, good conductors of electricity होते हैं, उससे करंट पास करती है। अगर वो गर्म होती हैं, हीट उनको लगती है तो वो पूरे हीट को कंडक्ट करती हैं। जैसे मसलन आप अगर लोहे की एक चीज़ कोई गर्म है तो वो जिस मर्जी एंड से आप पकड़ोगे वो आपको गर्म लगेगी। इसी तरीके की अगर नॉन मेटल है जो हीट को अपने अंदर नहीं, जैसे लकड़ी है या प्लास्टिक है, तो वो अपने अंदर से हीट को नहीं कंडक्ट करती है, उससे हीट पास नहीं होती है और वो नॉन मेटल है। तो मेटल की जो फिज़िकल प्रॉपर्टीज़ हैं, सबसे पहले तो जो Metals हैं वो अलग-अलग टाइप की होती हैं। इजी जो वे है, आ, हम जो सब्सटेंस को, जो Metals को या नॉन Metals को, या फिर Metals में अलग-अलग जो टाइप्स हैं Metals की, सिल्वर है, गोल्ड है, कॉपर है, आयरन है या और हैं, तो उनमें भी हम इनको क्लासीफाई यानी ग्रुप कर सकते हैं, उनको डिवाइड कर सकते हैं, बांट सकते हैं इस बेसिस पे कि उनकी फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ क्या है। फ़िज़िकल प्रॉपर्टी होती है, देखिए दो तरीके की प्रॉपर्टीज़ होती हैं, फ़िज़िकल और केमिकल। फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं बाहरली, जो हमें बाहर की अपीयरेंस, बाहर की जो दिखावट है, बाहर कैसी वो दिखती है। अलग-अलग Metals अलग-अलग टाइप की दिखेंगी हमें। गोल्ड जो है वो पीले कलर का होता है, सिल्वर जो होता है वो अलग कलर का होता है, तो अलग-अलग कलर की आ, उनकी अपनी फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। कलर भी होता है और उसके साथ-साथ उनका जो हार्डनेस है वो कितनी हार्ड है, एक मेटल जो है कितनी हार्ड है दूसरे के मुकाबले कितनी हार्ड है। जैसे गोल्ड है, गोल्ड सबसे हार्ड होती है, तो ये अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ हैं। तो जैसे सैंपल्स हम लेते हैं, iron, copper, aluminium, magnesium, sodium, lead, zinc, ये सभी Metals हैं और ये हमारे रोज़मर्रा की ज़रूरतें ज़रूरतों में काम आते हैं। कॉपर वायर जो है आपको पता होगा, जो इलेक्ट्रिसिटी वायर्स हैं, अच्छी क्वालिटी की वायर्स हैं, उसमें कॉपर होता है। गोल्ड जो है हम देखते हैं कि गोल्ड कितना स्ट्रांग होता है। अभी हम आगे पढ़ेंगे कि अलग अलग प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। Metals in their pure state, जब Metals अपनी प्योर स्टेट में होते हैं, जब मेटल अपनी प्योर स्टेट होती है कि उसमें इम्प्योरिटी नहीं होती, उसमें किसी चीज़ की मिलावट नहीं होती। जैसे गोल्ड कहते हैं, गोल्ड कहते हैं twenty four carat, twenty two carat, तो 24 कैरेट का जो गोल्ड होता है वो प्योर होता है। जब हम उसमें बाकी Metals जो हैं, जब बाकी और चीज़ें जब इन उसमें इंक्लूड करते हैं, उसमें ऐड करते हैं, तो गोल्ड जो है वो कम कैरेट का हो जाता है। फिर कहते हैं बाईस कैरेट का, अठारह कैरेट का। इसी तरीके की जो Metals जो अपनी प्योर स्टेट में होती हैं, यानी Metals जब प्योर होती हैं, सिर्फ एक ही मेटल होती है, अगर गोल्ड है तो वो पूरा गोल्ड है, तो उसमें क्या होता है कि उसकी शाइनिंग सरफेस होती है। हर एक मेटल की ये याद हमें रखना चाहिए कि Metals जो हैं उनकी शाइनिंग सरफेस होती है, वो शाइन करती हैं। इसको बोलते हैं मेटालिक लस्टर। लस्टर का मतलब होता है कि वो कितने शाइन करती है। गोल्ड जो आप देखेंगी कैसे ग्लिटर्स, कहते हैं ना all that glitters is not gold, हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, तो सोना जो है वही चमकता है। मतलब कहने का ये है कि जितनी भी Metals हैं वो उनकी एक बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है और वो है लस्टर, यानी मेटालिक लस्टर। लस्टर यानी शाइनिंग। उसके बाद आप ये भी नोटिस करेंगे, आप ये भी देखेंगे कि जो Metals होती हैं वो हार्ड होती हैं, नॉन Metals के मुकाबले काफ़ी सख्त होती हैं, टिकाऊ होती हैं। हार्डनेस जो होती है वो एक मेटल से दूसरी मेटल में वेरी करती है। जैसे हमने कहा एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम कम, कम स्ट्रांग होता है और जो आयरन है वो ज़्यादा स्ट्रांग होता है, या जो गोल्ड है वो ज़्यादा स्ट्रांग होता है। Now you will find some metals can be beaten into thin sheets. आप देखेंगे, और ये भी एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है कि कुछ जो Metals हैं हम उनको थिन शीट्स में बीट, बीटन यानी जब आप हथौड़े से जब उनको मारते हो तो आप छोटी छोटी छोटी, या हथौड़े से भी मारोगे या किसी भी चीज़ से, आप छोटी छोटी शीट्स, शीट्स जैसे, जैसे टीन की शीट्स होती हैं, पतली पतली शीट्स, ठीक है, जैसे पेपर के कागज़ कागज़ जो होता है, पेजेस होते हैं, इस तरीके आप शीट्स जो हैं, जो Metals की हैं वो ड्रा कर सकते हो। इसको बोलते हैं मेलिएबिलिटी। एक, एक एबिलिटी एक, एक मेटल की कि हम उसको थिन शीट्स में कन्वर्ट कर सकें, उसको बोलते हैं मेलिएबिलिटी। तो मेलिएबिलिटी जो गोल्ड सिल्वर की है ये बहुत ज़्यादा है।
फिर एक और प्रॉपर्टी है, वो है कि ability of the metals in to be drawn into thin wires. अगर हम एक पतली पतली तारों में, पतली पतली तार में हम उस Metals को निकाल सकें तो उसको डक्टिलिटी बोलते हैं। मेलिएबिलिटी थिन शीट्स में कन्वर्ट करना Metals को, और डक्टिलिटी हो गया वायर्स में, तारों में उसको डिवाइड कन्वर्ट करना। गोल्ड जो है उसकी मेलिएबिलिटी भी ज़्यादा है, इसी तरीके से गोल्ड की डक्टिलिटी भी ज़्यादा है, क्योंकि एक ग्राम गोल्ड को हम दो किलोमीटर उसकी तार जो है, मतलब जैसे आप देखते हो गो जो वायर्स होती हैं उसके अंदर जो कॉपर होता है, कॉपर की छोटी छोटी वायर्स उसमें होती हैं। तो ये जो है होती है, इसका इसका मतलब है कि ये कॉपर की भी जो डक्टिलिटी है वो ज़्यादा होती है। Metals में डक्टिलिटी भी मेलिएबिलिटी भी ज़्यादा होती है। तो ये हमारा जो प्रॉपर्टीज़ हैं, इसी तरीके से मेलिएबिलिटी, डक्टिलिटी Metals की जो होती हैं वो अलग अलग होती हैं। It is because of the malleability and ductility that metals can be given different shapes according to our needs. देखिए, ये Metals की जो मेलिएबिलिटी और डक्टिलिटी के बारे में होती है तो हम उसको ड्रा कर सकते हैं शीट्स में। आप देखते हो टीन शीट्स जो हमें हमारे घरों में लगी होती हैं, टीन शीट्स, ठीक है, चादरें जो होती हैं लोहे की, तो वो आयरन में जो डक्टिलिटी होती है, आयरन मेटल है, तो वो हम उसको ड्रा कर सकते हैं शीट्स में। इसी तरीके से गोल्ड को भी शीट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, सिल्वर को भी शीट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि ये महंगे हैं इसीलिए हम इनको छो ये कम हमारे पास अवेलेबिलिटी होती है और हम इनकी जो है गोल्ड को हम पहनते हैं या कुछ करते हैं। इसी तरीके से कॉपर में हम छोटी जो वायर्स हैं वो बनाते हैं जिसको डक्टिलिटी प्रॉपर्टी कहते हैं। तो ये हम अपनी ज़रूरत मुताबिक एक मेटल को उसकी वायर्स भी बना सकते हैं, उसकी शीट्स बना सकते हैं। तो ये प्रॉपर्टीज़ हैं। तो ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं ये हैं Metals की फ़िज़िकल प्रॉपर्टीज़।